ग्रेट गुड मॉर्निंग ऑफिसेर्स मैं सुमित कुमार सें आप तमाम यूपियस एस पैरेंट्स या अन्ड कोई कंपेटिटिव एक्जामनेशन की तैयारी कर रहे हैं विद्यार्थियों का इस मगत पुत्र यूटीब चैनल में अभिनिंदन करता हूँ माय डियर फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बिल्ट रोड इनिसिएटिव इन ट्रवल आखिर क्यों छो चैना का जो एक महत पकांग छी प्रियोजना प्रोजक्ट जो है वो ट्रेवल में है प्रिशानी ट्रीम था ट्रीम प्रोजेक्ट वो जो है इन ट्रवल है ड्यू टू चाइना श्रिंकिंग एकोनोमी चाइना की जो एकोनोम में डूब रही है उसकी बजह से आई आगे बढ़ते हैं पहले हम लोग जान लेते हैं कि वी आर आई है क्या वेल्ट रोड इनिसियेटिव तो दिन नेम वास कॉइंट इन टूजन थे यह जो नाम है दोहुजर तेरह में क्या गया था वाइद चानीज प्रसिडेंट जी जिंपिंग के द्वारा जो अभी परतमान में भी प्रसिडें जो है चाना एक कह सकते हैं इसेंट इंडिया तो हान डैनलेस्टी के दोवारा 2000 पूर प्रसिडेंव एक शिल्क रूट था यह कह सकते हैं सिंट रोड था जिसके दौर्द जो है शिल्क का बैपार किया जाता था ठीक है जी नेट बर्क बहुत हीं प्राचीन काल का नेट वर उनसे और विया Eurasia मतलब Eurasia और Asia होते हुए for centuries लगतार कई centuries तक इससे trade पगेरा होता था आगे the BRI has also been referred to in the past one built one road initiative ठीके जी one O.B.O.R. ठीके जी O.B.O.R. one built one road initiative भी से कहा जाता था तो पहले मैंने इसका इतिहास बता देना और इसके बारे में बता देना सही समझा क्या खिरिया है क्या आगे compromise यह क्या क्या compromise करता है मतब इनके अंतरगत क्या क्या चीज़ आता है तो BRI is compromises as a silk road economic build यह है प्रकार का economic build भी कह सकते हैं पैसेज है मतलब एक American continental एक continents से दूसरे continent ज़ी से अइसियाे से कह सकते हैं अफिरका हो गया यह फिर कह सकते हैं यूरोग हो गया ख़ंद से इतने जो कंट्रिय है मतलब जो चाइना के Northern और कह सकते हैं कि Western कंट्री है कि विस्टन कंट्रिय-वो लैंड से और कुछ कंट्री जो है चाइना के कोस्टल मतलब उसके जो साउथ में जैसे इंडिन ओसियन या फिर अफिर कंट्री बगेरा हो गया मिडिल इस्ट कंट्री हो गया वो जितने भी कंट्री हो वो सब कह सकते हैं कि वाई दी सी रूट वो ट्राइवल करेंगे यह है लैंड रूट और यह अगला है सी रूट तो ट्विटिफोर्स सेंचुरी मैरिट टाइम सिल्क रूट है सी रूट है कनेक्टिंग चाइना अज कोस्टल रीजन फिर साउथ इस्ट आइसिया जितने भी साउथ एसियन के कंट्री हैं फ ठिके डिए चाइना का यह एरिया ठिके जी और चाइना का एडिया लैंड रूट यहां गहाँ यह रसिया तक गहाँ है मंगोलिया होता है ची कि बेंजिंग से रसिया तक इधर आपका अगया मेडिटेंस सी अभर जो सारे पाकिस्तान के साथ यह चयना पाकिस्तानय के रोट को फिर्ट अपया नीचे वाले हैं यह सी रूट को कनेक्ट करता है ठीक है मतलब यह सी से होते हैं समुंद्र के रास्ते होते हुए जो है यह मैरी टाइम जो वहाँ स्रिलंगा से कनेक्ट होते हुए इधर अफ्रिकन कंट्री से इधर कनेक्ट होते हुए सोवेज कैनाल से कनेक्ट होते हुए यह फिर से जाके यूरो या connect करता इंटर कंटिनेंटल जो है वो नेटवर्क और कह सकते हैं इसका जाल जो है वो बिछाया गया है तो यही देखिए पुराने जवाने में जो कह सकते हैं मैरी टाइम सिल्क रूट था चाइना का आगे है तो चाइनीज प्रसिडेंट जी जिंपिंग ड्रीम ऑफसेटिंग न्यू बर्ल्ड और जो यह देखिए एक महात्पा कांग चीप रियूजना इसलिए भी है क्योंकि यह अमेरिका को हरा कर जो है अपना एक पूरे विष्व में जो है एक न्यू बर्ल्ड औरर इस्टैब्लिस करना चाहता है अपना एक कह सकते हैं प्रभूत को जमाना चाहता है अपनी एक कह सकते हैं की आइडियोलोजी को पढ़ाना चाहता है और अपना कह सकते हैं कोविड 19 की बज़े से और बोहान वाइरस की बज़े से और यह वाइरस भी मोर और लेस इसी की उत्पति है अगे बी आराई वेड एंड रोड इनिसियेटिव बिकमिंग अ फिनेंसिल इन भ्यावल अब यह जो है मौत्रिक तौर पे आर्थिक तौर पे जो है इन भ्यावल हो इसी भी तरीके से वो इस प्रियोजणाओं को डोनے में या फिस प्रियोजणाओं को लागू करने में इसका काह सकते है परिचालन में सक्छं नहीं है। इसलिए हुआ मजबूरी बर्स जो है इसको इसका जो लोन्स बगेरा उसे कट कर रहा है मतलब कम कर रहा है ठीक है जी और जितने भी नए-ने इन्वेस्टमेंट है न्यू लोन्स है उसे नहीं चारी कर रहा है country shrinking economy country का जो economy हो श्रिंक कर रहा है डूब रहा है कम रहा है आगे है एक रिसर्च में सब आए गया है कि Chinese investment reduced to 47 US dollar in 2020 approximate 54% in one year कहने का तात पर यह हुआ है कि Chinese को जो BRI मतलब Belt Road Initiative का जो investment होता था वो reduce कर गया है घट गया है 47 US dollar तक 47 US dollar तक in 2020 approximately जो है मतलब लगभग जो है जो है वो कमी धर्ज की गई है research में सब पाया गया है आगया है व्यांग जिया लॉंग व्यांग जिया लॉंग जो है पूरी तरह से मतलब पूरी तरह से एदम पूरी तरह से जो है effected किया है effected है और while 30-40% मतलब 30-40% ऐसे हैं जो बिटनेस एडवर्स इंपक्ट जिस पे भी जो कह सकते हैं 30-40% पर जो है adverse impact हुआ है इस गुहान वायरस और का lack of financial transparency, financial की जो transparency है मतलब पारदर्शिता वो उसकी भी कमी है आगे unfair loan condition देखिए चायना जो है किसी देश को चाहिए इस लंका को जैसे loan दिया loan का कि इतना कह सकते हैं इतना बोज हो गया कि अगर loan नहीं चुका पाया तो उसे एक हमन टोटा जो है वो पोट ले लिया मतलब लीज पे पुला कि अगर आप loan नहीं चुका होगे तो आप यह पोट हमको दो मतलब कह सकते हैं आप कुछ जमीन हमको दो तो हमन टोटा पोट जो है वो सिलंका से वोजबरदस्ती ले लिया तो कह सकते हैं इनकी जो कंडीशन होती है ना कि अगर आप लोन नहीं चुगा होगे तो आपका कोई इसका क्यों कोई से अपि लोन के बदले जो है आपका लैंड लेगा या फिर आपकी किछ गिरमी रख लेगा मतलब आप आपकोई पुली आको कुछ नपुछ उसकी बदले में आपसे च्छीनेगा तो यह कैसी चानी की पॉलीशी है जो की डिप्स ट्रैप्ट बखे जाल है उसमें आपको फसा था आपको फसाने का मतलब है कि जो small island country जैसे मैल डेट्स हो गया इसलंका हो गया और अफ्रिकन country बगेरा हो गया ठीक ही और इसका एक प्रभाब है socio-involumnal impact इसके जो कह सकते हैं कि प्रभाब है इस प्रभाब है इसके कारण इन सब कुछ और प्रभाब्लम्स की बज़े से इसकी जो भी आराई प्रोजेक्ट है वो देरे दोग रही है आगे जब केस अब पाकिस्तन अब देखे चाइना जो कह सकते हैं भारत का दुस्मन है देखे एक चानक की कि एक कटलनी की नीती थी कि मतलब दुस्मन का दुस्मन दोस्त होगा तो चाइना भी हमारा दुस्मन है और पाकिस्तान भी दुस्मन है इसलिए इन दोनों में घनिष्ट मित्तरता है और भारत का जो पीयो के जो चाइना कुछ कपजा रखा है अक्साइची और कुछ पाकिस्तान कपजा रखा है पीयो पाकिस्तान एकोनमिक कॉरिडूर तो इस भी यह भी BRI का ही हिस्सा है इस में कहा गया है कि पाकिस्तान जो चाइना का आल-वफेदर इस बिर आ प्रोजेक्ट में मतलब उस सी पेक प्रोजेक्ट में जो कि चाइना पाकिस्तान एकोनॉमिक कोरिडूर है उसमें जस्ट ठाटी टू अब डी टोटल 122 मतलब 122 प्रियोजना में मात्र बत्तिस प्रोजेक्ट जो अभी तर्क कम्प्लीट हुए है मान के चलें कि 122 में से 32 32 जो है वो complete हुए तो इसकी प्रस्थिती जान सकते हैं कि इसकी नयाब डामाडोल है BRI, डुलेट रोड और इनिसियेटीव का आगे ता reduced growth rate जानते हैं इस COVID-19 गोवान वायरस के कारण सारे country से affected है सभी का economic districts में है जिसके कारण growth rate का जो है कैसे स्लो होना कम होना सभाविक है आगे फोर्स बिंजिंग टॉ टाइटेन इससे क्या है बिंजिंग को टाइटेन होना पड़ा और फीजकल डिसिप्लीन अपनाना पड़ा है फिनेंसियल रिक्स को देखते हुए तो टांसलेट लोर प्रोस्पेक्ट ऑफ चाइना पंपिंग मनी इंटु बियाराई प्रोजक्ट अब इसी प्रिप्रप्च में जो है चाइना जो है वह बहुत ही कम मनी को पंप कर रहा है बियाराई प्रोजक्ट में बेल्ट हैं प्रोजक्ट किया है चाइना जो है पोजेटिव ग्रोफ कर रहा था फिर भी जो है कि ताभी कर ले तमाम जब विश्व का जो है वर्ल्ड आर्डर बिगरता है एक्कोनोमिकली तो उसका एफेक्ट जो है पूरे देशों और पूरे कह सकते हैं ग्लोबल अस्तर पर होता है क् सारी के सारी देश अभी इंटरकनेक्टेट हैं है कंट्रक्षण इन चाइनीज लेंड़िंग वाइट और सीज लेंडिंग करते थे मनी बगेरा उनका कंट्रेक्षण हुआ overseas lending gap में जितने भी पूरे विश्व में यह अपना पैसा क्या सब्सक्राइब में फसाते थे उसमें भी contraction आया है यह आपने देखी लिया आगे इंडिपेंडेंट जो कि ई legislative कर Otu जो जन स्देबी इक हुपह सब्सक्राइब इसमें कहा है कि नॉच होफिल एप री इनका रिसरच बताता है कि वे बारे में वह ज्यादा आशा वान वित्र नहीं है मतलब उनका जो है कह सकते हैं इसमें कहा है कि not much hopeful about BRI, इनका research बताता है कि वह BRI के बारे में वो अज्यादा आशावानवित नहीं है, उनका जो है कह सकते हैं, अब इससे अधिक आसा वो नहीं रखते हैं, वो भूबेगा ही, अब जो है जतने भी जिससे अभएर हो गे है, कि बारे मों करणा के जाल में हमें फासा रहा है, तो इससे वो चाहते हैं कि BRI का जो लोन है उसे वो cancel कर दे तो चोटे-चोटे country जो है इससे अभेर होगे जाग रोख होगे वाइल Chinese people are against overseas spending in such difficult time अब चाइनास के जो people है इस जो economic contract कर रहा है contractions में है जो economy की हालक जो है वो गिर रही है वो कह सकते हैं कि decline में है तो चाइनास के जो people है जो जनता है वो अभी चाहती है कि इस difficult time में चाइना जो है बाहरी देशों पर अधिक से अधिक पैसा खर्च ना करे first meet its domestic need pandemic and induced economic slowdown सबसे पहले वह जो है economic जो है domestic need की जो है जो घरीलू जरूरते हैं उसे पूरा करे इस pandemic से जूजने में और कह सकते हैं कि इस COVID-19 से deal करने में और जितने भी परिशानिया उठाना पढ़ा है घरील गश्तर पर उसको समधान करें तो यह वीडियो यहीं समपन्न हुआ आसा करताओं के वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें अगर यह आप उनके सब्स जब्सक्राइब करें और प्रिस्टी बेल इकन अलसो तो थांक यह वीडियो आपको अगा टेट वन्स अगान